Welcome back, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं codon biology. किसी भी एग्ज़ाम में सबसे अहम मुद्दा होता है कि आप Negative Marking से बचें, और इसको रिड्यूस करने का कई तरीके हो सकते हैं। उसमें से एक अहम जो है वो है कि आप सिली मिस्टेक से बचें। सिली मिस्टेक्स वैसे मिस्टेक्स हैं जिसमें हमें क्वेश्चन का आंसर आता तो है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस हो जाता है और जल्दी जल्दी में हम उसका रॉन्ग आंसर क्लिक करके आते हैं और बाद में हमें पता चलता है कि ये क्वेश्चन जो है वो हमने गलत क्लिक कर दिया था। और ये होता कैसे, क्योंकि हम पूरी क्वेश्चंस को ठीक से नहीं पढ़ते हैं। कभी-कभी आपने फील किया होगा, कभी इनकरेक्ट लिखा रहता है, बोल्ड लेटर में लिखा रहता है, लेकिन हम लोग ध्यान नहीं देते हैं और आधा क्वेश्चन पढ़ के उसका आंसर कर देते हैं, और यही जो है Negative Marking की ओर हमें ले जाता है। और Negative Marking का एक निगेटिव इफेक्ट ये है कि इसमें आपका डबल डिडक्शन होता है। मतलब एक तो जो क्वेश्चन गलत है उसका मार्क्स कटा ही कटा, प्लस जो आपका आया हुआ मार्क्स है, जो आपके पास है, उससे भी डिडक्ट हो जाता है। तो इससे बचना चाहिए, और अगर आप इससे बच गए तो आपके चांस जो हैं, आपके अच्छा करने का चांस जो है वो कई गुना बढ़ जाता है। तो सिली मिस्टेक से बचना चाहिए। आज हम एक एग्जाम्पल से इसे समझते हैं कि ये कैसे होता है। एग्जाम्पल के तौर पर हम पढ़ते आ रहे हैं, ये जेनेटिक्स का एक क्वेश्चन है जिसमें से हम लोग इनकम्प्लीट डोमिनेंस को पढ़ते आ रहे हैं। तो एक वाइट फ्लावर लिया हमने और एक जो है पिंक फ्लावर लिया। अब जब इसका हम लोग क्रॉस कराएंगे तो क्या आएगा? अगर लॉ ऑफ डोमिनेंस की बात करें तो ये क्या आएगा, पिंक ही आना चाहिए। लेकिन ये एग्जाम्पल इनकम्प्लीट डोमिनेंस में हमें दिया गया है, और इनकम्प्लीट डोमिनेंस करने का मतलब इसका एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट होना चाहिए, ना ये वाइट होगा और ना ही ये पिंक होगा। लेकिन हम आपको कुछ और ही दे रहे हैं इसका रिजल्ट में। एक वाइट फ्लावर है और एक पिंक फ्लावर है, जिसका रिजल्टेंट जब क्रॉस कराते हैं तो उसका जो रिजल्ट आता है वो ना तो वाइट है, ना ही पिंक है, ना उसका इंटरमीडिएट है। एक्चुअली वो क्या है, दोनों का मिक्सचर है। तो ये जो नियम हम लोगों ने पढ़ा है ये यहाँ पे एक्चुअली काम नहीं आने वाला। हम लोगों ने पढ़ा है एनसीईआरटी में भी कि इनकम्प्लीट डोमिनेंस होता है मिराबिलिस जलापा के फ्लावर में, जिसको हम लोग फोर ओ क्लॉक भी कहते हैं। इसमें हम लोगों को इनकम्प्लीट डोमिनेंस पढ़ने को मिलता है, देखने को मिलता है कि आप एक रेड फ्लावर को अगर एक वाइट फ्लावर से क्रॉस कराते हैं तो आपके रिजल्ट में जो है एफ वन जनरेशन में क्या आता है, पिंक फ्लावर आता है। ना तो ये डोमिनेट कर पाता है, ना ये रेड है और ना ही ये वाइट है, ये कैसा है, पिंक है, यानी कि एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है। इसीलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। इस केस में थोड़ा सा ये अलग है। तो इस केस में क्या हो जाएगा ऐसा, ये इस तरह से नहीं काम करता। तो इसमें होगा क्या, एक और एग्जाम्पल हम लोग पढ़ते हैं कोडोमिनेंस का, जो कि हम लोग कोट कलर में पढ़ते हैं कि अगर वाइट है और ब्लैक है और अगर क्रॉस कराते हैं हम लोग तो वाइट भी आता है स्पैच और ब्लैक भी आता है। तो ये वाइट ब्लैक का कॉम्बिनेशन है, इसको हम लोग कोडोमिनेंस कहते हैं। और यही चीज़ आपको देखने को मिलता है ब्लड ग्रुप में भी, जो मल्टीपल एलील का भी एग्जाम्पल है। ब्लड ग्रुप में क्या होता है, आपका ए है और बी है, अगर दोनों एलील एक साथ आता है तो ए बी अपीयर होता है, जिसको हम लोग कोडोमिनेंस कहते हैं, दोनों डोमिनेट कर गया।
तो इस केस में नेचर में भी ये चीज़ देखने को मिलता है, ऐसा केस। ऐसा नहीं फ्लावर में सिर्फ इनकम्प्लीट डोमिनेंस होता है। नेचर में एक फ्लावर है आपका, कैमिलिया का फ्लावर है, जिसमें ये को डोमिनेंस का केस भी देखने को मिलता है। तो अगर हम लोग ठीक से क्वेश्चन को ना पढ़ें, सिर्फ हम लोग देखें वाइट फ्लावर है, पिंक फ्लावर है और रेड फ्लावर है, तो हम लोग तुरंत आंसर कर सकते हैं इनकम्प्लीट डोमिनेंस का। लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस नहीं, ये को डोमिनेंस है। तो बस एग्जाम्पल का मीनिंग ये नहीं कि यही क्वेश्चन है, एग्जाम्पल का देने का मतलब ये है कि आप कम से कम दो बार क्वेश्चन को ज़रूर पढ़ें। पहली बार जब पढ़ते हैं तो हो सकता है कोई चीज़ छूट जाए, कोई बोल्ड लेटर से लिखा है या नहीं लिखा है, कहीं करेक्ट है कहीं इनकरेक्ट है, आपको ठीक से नहीं वो समझ में आए, तो आप उसको जब दोबारा पढ़ेंगे तो वो चीज़ें जो पहली बार आप नहीं समझ पाए आपको ज़रूर वो गेन हो जाएगा, और इससे आप वो सब मिस्टेक, छोटे छोटे मिस्टेक से, Negative Marking से बच सकते हैं। Thank you so much for watching this video. अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं codon biology. Thank you so much.